Hello friend, welcome to FRIENDS@PREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूं एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास फोर्थ की मैथ्स की बुक से chapter 7 jugs and mugs. इस चैप्टर का ये है थर्ड पार्ट। इससे पहले मैंने आपको इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कराया था और सेकंड पार्ट कंप्लीट कराया था। दोनों पार्ट को मिलाकर के मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 15 तक के क्वेश्चंस कराए थे और मैंने आपको सेकंड पार्ट के एंड में बोला था कि नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा रहेगा वो रहेगा नीतू इन हॉस्पिटल। तो चलो फिर स्टार्ट कर लेते हैं थर्ड पार्ट को। चैनल FRIENDS@PREPARATION पे अगर आप नए हैं तो चैनल FRIENDS@PREPARATION को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस करो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। अब जैसे ये आपके बुक के अंदर टॉपिक है नीतू इन हॉस्पिटल, तो इसमें एक बच्ची है जिसका नाम नीतू है और नीतू से रिलेटेड इसके अंदर एक छोटी सी स्टोरी है और उसके बेस्ड एक क्वेश्चन आपके लिए। ठीक है, पहले पढ़ लेते हैं उसके बाद इसे हम सॉल्व करेंगे। Neetu has to take 3 injections in a day for 5 days. ये डॉक्टर है, डॉक्टर ने इनको बोला कि भाई आपका जो इलाज चल रहा है इसमें आपको 3 इंजेक्शन पर डे लगने वाले हैं और कितने दिन के लिए लगेंगे, 5 डेज के लगने वाले हैं। ठीक है, 1 injection gives 5 M L of medicine to your body. तो डॉक्टर ये भी कहता है कि इसे जो एक बार इंजेक्शन मिलेगा उस इंजेक्शन में जो मेडिसिन इसके बॉडी में डाला जाएगा वो कितना होगा, 5 एम एल होगा। तो नीतू कहती है I am not afraid of injections, कि मैं मुझे इंजेक्शन वगैरह से मुझे डर नहीं लगता है। अब आपके लिए क्वेश्चन ये है इस पूरी स्टोरी के अंदर, जैसे आप ये देख रहे हैं इसे 3 टाइम्स इंजेक्शन दिया जा रहा है, तो बहुत सिंपल सा एक छोटा सा क्वेश्चन आपके लिए ये है जो कि आपके लिए क्वेश्चन नंबर ये 16 हो जाएगा, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन जो था आपका 15 था सेकंड पार्ट में, तो अब ये 16 क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि how much medicine will she need for 1 day. ठीक है, पहले ये बताना हमें। फिर नेक्स्ट पूछा जा रहा है how much medicine in all for 5 days, यानी कि पहले हमें 1 डे का कैलकुलेट करना है और उसके बाद हमें 5 डेज का हमें कैलकुलेट करना है कि जो मेडिसिन है उसकी क्वांटिटी। तो पहले आप इन क्वेश्चन को नोट कर लोगे और नोट करने के बाद इसका सोल्यूशन लिखोगे और सोल्यूशन लिखने के बाद आप लिखोगे कि जैसे इसमें पहले 1 डे के लिए कैलकुलेट करने के लिए आपको बोला जा रहा है, तो आप क्या करोगे, पहले 1 डे का यानी कि जो सिंगल डे का क्वांटिटी निकालोगे। तो यहां हम लिखेंगे क्वांटिटी ऑफ मेडिसिन, ठीक है, यहां लिखेंगे quantity of medicine for 1 day. ठीक है, पहले हम क्या कर रहे हैं, 1 डे का निकाल रहे हैं। तो 1 डे का मतलब ये हुआ कि एक दिन में 3 टाइम्स उसे इंजेक्शन लग रहे हैं, एक बार में कितना 5 एम एल है, तो 5 और 3 को मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास क्या आएगा, 15 आ जाएगा, तो 15 एम एल आ गया। ठीक है, ये कब का आ गया, एक दिन का। उसके बाद क्वेश्चन में बोला गया आपको नेक्स्ट के 5 डेज का निकालो, तो आप क्या करोगे, नीचे लाइन में लिखोगे quantity, quantity of medicine for 5 days, ठीक है। अब आपको 5 डेज के लिए निकालना है। 1 डे का कितना आ गया आपके पास, 15 आ गया, ठीक है। जैसे आपने यहाँ से सॉल्व किया, उस 15 को मल्टीप्लाई करोगे 5 से तो आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। तो 15 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास 75 आ जाएगा। तो आप लिख सकते हो 75 एम एल, ठीक है। तो इस तरीके से नीतू इन हॉस्पिटल वाले टॉपिक का क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। अब देखो ये एनिमल है राइनो, अब ये आपसे पूछ रहा है how much medicine will I need for one injection. देखो हमें तो कम क्वांटिटी में इंजेक्शन मिलता है, ठीक है, लेकिन अब जो एनिमल है उसे ज्यादा मिल देना पड़ता है। तो आप मुझे गैस करके नीचे कमेंट में बताओ कि भी ये जो एनिमल राइनो उसे कितना क्वांटिटी चाहिए इंजेक्शन का, ठीक है। तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अच्छा, अब जैसे आपने 16 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया, उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 17, ठीक है, ये वाला, और उसके नीचे है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 18। पहले 17 क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। How much do we use at a time, कि बहुत सारी चीजें होती है जिसमें हम क्वांटिटी यूज करते हैं और डिफरेंट डिफरेंट, तो डिफरेंट सिचुएशन में आपको बताना है कितनी क्वांटिटी यूज करती है उसके बारे में बताना है। जैसे फॉर एग्जांपल फर्स्ट आपको इन्होंने सॉल्व करके दे रखा है कि आई ड्रॉप, आई ड्रॉप जो है यानी आंखों में जो दवाई डलती है वो कितना डलता है हमारे आंखों में, तो उसका आंसर आपको ऑलरेडी दे रखा है we use less than 1 M L at a time, कि 1 एम एल से भी कम क्वांटिटी मेडिसिन हम यूज करते हैं। इसी तरह डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में जो भी क्वांटिटी यूज होती है वो हमें मेंशन करना है। तो पहले आप ये करो, इस क्वेश्चन को नोट कर लो, ठीक है, और जिस तरह से यहाँ मेंशन किया है ऐसा ही टेबल भी ड्रॉ कर सकते हो, और उसके बाद इसका आंसर कुछ इस तरह से आप लिख सकते हो कि पहले जैसे आई इंजेक्ट आई ड्रॉप है तो आई ड्रॉप हो गया, सेकंड हो सकता है कोई भी नॉर्मल इंजेक्शन, ठीक है, तो उसे लिख सकते हो we use less than 9 M L at a time. अगर बच्चों की बात करें तो बच्चों का इंजेक्शन या तो 5 एम एल होता है या बहुत ज्यादा हुआ तो थोड़ा इससे ज्यादा हो सकता है, यानी कि 10 एम एल से हमेशा कम होता है। तो मैंने यहाँ लिख दिया कि भी लेस देन 9 एम एल मैंने ऐसे लिख दिया आंसर में, ठीक है। तो आप इसके, इसके आंसर में आप लिख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है टी, ठीक है, चाय तो आपके घर में बनता ही होगा, तो चाय कितनी पी जाती है एक बार में, तो अगर स्मॉल कप है तो आप बोल सकते हो कि मतलब 150 एम एल के अराउंड या इससे भी लेस देन, अ, क्वांटिटी में टी कंज्यूम करते हैं। कुछ लोग ज्यादा भी करते हैं, तो आप ये 150 की जगह 200, 300, फाइव, अ, 500 तो ज्यादा हो गया ना, 300 एम एल तक आप लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह आप लिख सकते हो we use less than 150 M L at a time. Next water, ठीक है, अब वाटर यानी पानी कितना पीते हो उसके बारे में, तो आप लिख सकते हो we use less than 250 M L at a time, एक बार में 250। कुछ कुछ लोग होते हैं जो थोड़ा ज्यादा पानी कंज्यूम करते हैं, तो उसके बारे में 400 एम एल भी आप लिख सकते हो। और उसके बाद मिल्क, जितना पानी का होगा वैसे ही आप मिल्क का भी लिख सकते हो। तो इस तरह से आप क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर लिख सकते हो। टेबल ड्रॉ करना है और इस तरह से आपको जो क्वांटिटी है मेंशन कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 18, ठीक है। अब 18 क्वेश्चन जो है इसमें आपको बोला जा रहा है list things we use more than 1 litre at a time. मतलब आपको इसके अंदर वो सारी चीजें मेंशन करनी है जिसमें हम लोग जो पानी कंज्यूम करते हैं या कोई लिक्विड कंज्यूम करते हैं वो मोर देन 1 लीटर होती है, यानी कि 1 लीटर से ज्यादा जब कंज्यूम की जाती है, उन सारी एक्टिविटी का आपको नेम मेंशन करना है। तो पहले क्या करोगे, क्वेश्चन को नोट कर लोगे। फर्स्ट तो आपको ऑलरेडी इसका आंसर दे रखा है कि वाटर फॉर टेकिंग बाथ, यानी कि नहाने के लिए हमें ज्यादा पानी की जरूरत होती है, तो पहले तो वो आप उसके आंसर में ऑलरेडी आपको दे रखा है। इसके अलावा और क्या-क्या हो सकते हैं ये हमें मेंशन करना है। तो पहले क्वेश्चन को नोट करोगे और उसके बाद जैसे मैंने यहाँ आपको आंसर लिखवाया है कि टेकिंग बाथ, कि नहाने के लिए हम यूज करते हैं, ये तो क्वेश्चन में ही था। इसके अलावा जो फोर व्हीलर वगैरह वॉश करते हैं वो लोग क्या करते हैं, 1 लीटर से ज्यादा यूज करते हैं। किचन में जो यूटेंसिल वगैरह है यानी कि बर्तन वगैरह धोने में भी आप कह सकते हो उसे क्लीन करने में भी ज्यादा वाटर कंज्यूम होता है। कपड़े वगैरह धोने में भी ज्यादा वाटर कंज्यूम होता है। तो इस तरह से आप 1 2 3 इस तरह लिख करके कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ लिख करके आप इसे कंप्लीट कर सकते हो। Water for taking bath, water for washing up four wheeler, water for cleaning kitchen utensil, water for washing clothes, water for washing four wheeler की जगह आप टू व्हीलर भी कर सकते हो, ठीक है, यानी कि बाइक स्कूटी के बारे में भी मेंशन कर सकते हो। तो इस तरीके से डिफरेंट एक्टिविटी आपको इसके अंदर मेंशन कर, करना था और वो आप आसानी से इसमें कर पाओगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये 18 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 19, ठीक है। जैसे आपके बुक में देखोगे आगे टॉपिक है प्रैक्टिस टाइम, तो प्रैक्टिस टाइम के अंदर जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसे मैं कंसीडर कर लेता हूँ क्वेश्चन नंबर 19, क्योंकि हम लोग सीरियल नंबर में कर रहे हैं इसलिए मैंने इसका नंबर क्या रख दिया, 19 रख दिया, ठीक है। अब क्वेश्चन को पढ़ते हैं और उसके अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन ये है, Amina's water bottle holds 1 litre of water. एक बच्ची है उसका नाम अमीना है, उसकी जो वाटर बोतल की capacity है वो कितनी है, 1 लीटर है। 1 लीटर का मतलब है 1000 एम एल है, ठीक है। She drunk 250 M L of water and her her friend Govind drunk 150 M L, यानी कि उसने कितना पानी पिया, पिया अमीना ने 250 एम एल, और उसके जो फ्रेंड है उसने कितना 150 एम एल, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है आपके लिए कि how much water is left in her bottle. अब उसके वाटर बोतल में रिमेनिंग वाटर क्या है ये आपको कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन 19 को आप नोट करोगे और नोट करने के बाद इसका सोल्यूशन हम लोग कुछ इस तरह से करेंगे। पहले लिखेंगे सोल्यूशन और सोल्यूशन लिखने के बाद, ठीक है, आप लिखोगे water consume by water consumed, एक मिनट मेरी राइटिंग अच्छी नहीं लग रही होगी आप लोगों को, है ना, इसको रफ करके दोबारा लिखते हैं एक बार अच्छे से।
तो पहले हम लोग लिख लेंगे सोल्यूशन, और सोल्यूशन लिखने के बाद सोल्यूशन का नंबर लिखेंगे। ठीक है, तो सोल्यूशन नंबर आपका क्या होगा, 19 हो गया। आप लिख सकते हो वाटर कंज्यूम बाय या फिर water drunk by, water drunk by Amina and her friend. ठीक है, तो आप अमीना एंड हर फ्रेंड लिखोगे। ठीक है, उसके फ्रेंड का नाम भी चाहो तो वो भी लिख सकते हो, और दोनों का जो टोटल है क्वांटिटी वो मेंशन करोगे, यानी कि 250 तो अमीना का है और उसका जो फ्रेंड है गोविंद उसका है 150, दोनों को प्लस करोगे आप, तो प्लस करने के बाद आपके पास ये 400 ml आ जाएगा। ठीक है, हमने क्या करना है, इसे प्लस करना है। चाहो तो आप इस तरह से भी 250 प्लस 150 करोगे और अपना आंसर निकाल लोगे। ठीक है, अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट हमें रिमेनिंग वाटर निकालना है, तो हम लोग ऐसे करेंगे, यहाँ पे नोट करेंगे रिमेनिंग वाटर। ठीक है, ऐसे लिखेंगे रिमेनिंग वाटर इन बॉटल, तो उस बॉटल के अंदर अब कितना पानी बचा हुआ है हमें वो निकालना है। टोटल उसमें 1 लीटर है, 1 लीटर मीन्स होता है 1000 ml है उसके अंदर, उसमें से ये जो जितना कंज्यूम कर लिया यानी कि 400 जो कंज्यूम कर लिया ये माइनस करेंगे। तो जब आप माइनस करोगे आपके पास क्या आएगा, 600 आ जाएगा। तो आप लिखोगे अपना आंसर 600 ml, M small में बनाना है आपको, तो आप इस तरह लिख सकते हो 600 ml। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, क्वेश्चन नंबर 19 को भी कंप्लीट कर सकते हो। बहुत इजी सा क्वेश्चन था, हमें टोटल क्वांटिटी पहले निकाल के इन दोनों का और उसके बाद जो रिमेनिंग वाटर था वो हमें कैलकुलेट कर लेना था। अब इसके बाद नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 20। ठीक है, जो आपके प्रैक्टिस टाइम में सेकंड क्वेश्चन है, सीरियल ऑर्डर में ये क्वेश्चन नंबर 20 हो जाएगा। इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है Yusuf run a tea shop for making a glass of tea, he uses 20 ml of milk. ठीक है, yesterday he made 100 glasses of tea, how much milk did he use. देखो वन टाइम की अगर बात करें, वन ग्लास की बात करें, जिसमें वो कितना यूज करता है, 20 ml use करता है। और कल के बारे में बता रहा है, कल उसने 100 ऐसी चाय की, चाय बनाई थी ग्लास। ठीक है, तो आपको टोटल जितनी भी ग्लासेस आपको बताई गई है, 100 बताई गई, उसके लिए कितना उसने मिल्क यूज किया है उसकी क्वांटिटी निकालनी है। तो पहले आप क्या करोगे, इस क्वेश्चन को नोट कर लोगे और नोट करने के बाद हम लोग निकालेंगे इसकी क्वांटिटी। तो कुछ इस तरह से हम लिख सकते हैं। पहले हम इसका लिखेंगे सोल्यूशन। ठीक है, सोल्यूशन लिखने के बाद नंबर डाल देंगे, 20 है 20 डाल दिया। उसके बाद लिखेंगे क्वांटिटी ऑफ मिल्क। ठीक है, quantity of milk use by, अब इसका नाम क्या है एक बार देख लेते हैं। तो नाम है यूसुफ, तो यहां लिख लेंगे by Yusuf, Yusuf for 100 glasses of tea. थोड़ा सा राइटिंग अगर क्लियर ना हो या ग्लास लिखा है, स्पेलिंग थोड़ा ठीक हो नहीं पाया ना, थोड़ा हाथ मेरा काम नहीं कर रहा है इसलिए ऐसा आ रहा है। तो आपके पास जो 100 है, इस 100 को 20 से मल्टीप्लाई करोगे तो आप जब इसे मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा 2000 ml आ जाएगा। 2000 ml का मतलब ये हुआ कि आप इसे 2 लीटर भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि आप जानते हो 1000 ml का मतलब होता है 1 लीटर, तो 2000 ml का मतलब क्या होगा, 2 लीटर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन नंबर 20 भी कंप्लीट कर सकते हो। बहुत इजी सा क्वेश्चन था, आई होप आपको अच्छे से क्लियर भी हो गया होगा कि इसके अंदर हमें करना क्या था। हमें इसमें क्वांटिटी निकालनी थी, 1 ग्लास के हमारे पास 20 ml था, 100 ग्लास के निकालने के लिए बोला गया, तो हमने क्या किया, इसे सॉल्व कर लिया। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 21, ठीक है, जो थर्ड क्वेश्चन दिख रहा है ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर 21 हो जाएगा। क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं एक बार। Radha's grandma was ill, the doctor gave her a bottle with 200 ml of medicine. She has to take the medicine every morning for 10 days. Radha जो है और उसकी दादी बीमार है, तो उसकी दादी को ना डॉक्टर ने 200 ml का एक मेडिसिन दिया है और बोला है कि इसे 10 डेज के लिए उसे ये कंज्यूम कर लेना है, ठीक है। तो अब आपके लिए क्वेश्चन ये है कि how many millilitres of medicine does she have to take every morning, कि आपको एक दिन की क्वांटिटी क्या है ये आपको कैलकुलेट करना है। तो पहले आप इस पूरे कंप्लीट क्वेश्चन को नोट कर लोगे और नोट करने के बाद इसका सोल्यूशन इस तरह लिख सकते हो आप कि क्वांटिटी ऑफ मेडिसिन, ठीक है, क्या लिखोगे, quantity, quantity of medicine, medicine for every morning, for every morning. और इसके अंदर हमें क्या करना है, जो टोटल क्वांटिटी हमारे पास है 200 ml, इस 200 ml को हम लोग डिवाइड कर लेंगे 10 से करेंगे। 10 से इसलिए क्योंकि डॉक्टर ने उसे 10 डेज के लिए बोला है। तो जब आप 200 को 10 से डिवाइड करोगे इस तरीके से, ठीक है, ये आपके पास है, तो ये आप कह सकते हो कि भाई 10 टाइम्स ये जो है आपके पास 2 टाइम्स में, 2 टाइम्स में आपके पास 20 आ जाएगा और जो जीरो है इस जीरो को यहाँ शिफ्ट कर देंगे तो आपके पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, 20 आ जाएगा। तो आप लिख सकते हो 20 ml। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को यानी क्वेश्चन नंबर 21 को सॉल्व कर सकते हो। आज ऐसे करते हैं, इस वीडियो में हम लोग इतना ही करते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर 21 तक ही करते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट आएगा इस चैप्टर का, jugs and mugs का, ठीक है, उसमें मैंने स्टार्ट करवाया है वाटर एंड वाटर का, यानी कि थर्ड पार्ट के बाद आपको लास्ट पार्ट इस चैप्टर का jugs and mugs का जरूर देखना है, जिसमें मैंने वाटर एंड वाटर से इसे स्टार्ट किया है और पूरा कंप्लीट चैप्टर करवा दिया है। तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों में इसे शेयर भी करना और हाँ, चैनल FRIENDS@PREPARATION को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। कोई डाउट है तो नीचे कमेंट में लिख के भी पूछ सकते हो और मुझे Instagram पे फॉलो करके मैसेज पे भी अपने डाउट पूछ सकते हो। मेरा एक ग्रुप है Telegram पर जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसे आप ज्वाइन कर लो, वहाँ आपको सारी अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। ठीक है, चलो फिर bye, thanks for watching, bye bye.